हेलो गाइज, मैं हूं पप्पू और आज के इस वीडियो में देख सकते हैं मैं आपको क्या बताने वाला हूं। इजीली आपको दिख रहा होगा प्राकृतिक वस्तु। तो ये चीज़ क्लियर करेंगे कि प्राकृतिक वस्तु किसे कहते हैं, प्राकृतिक वस्तु क्या-क्या होते हैं, तो आपको क्लियरली आ जाएगा। वीडियो को ध्यान से देखिए। आप सबको इजीली दिख भी रहा होगा प्राकृतिक वस्तु, जिसे इंग्लिश में कह सकते हैं नेचुरल ऑब्जेक्ट। ओके, यहाँ पर मैंने लिखा है कि वैसी वस्तु जिसको किसी ने नहीं बनाया उसे प्राकृतिक वस्तु कहते हैं। तो परिभाषा मैंने साफ-साफ लिखा है कि जिसको किसी ने नहीं बनाया। तो भाई साहब यहाँ पर जैसे में है जल, जल जिसे हम पानी भी कहते हैं। आप ही बताइए कि जल जिसे पानी कहते हैं, क्या उसको किसी ने बनाया है? नहीं बनाया है। तो पानी क्या हो गया? पानी हमारा हो गया प्राकृतिक वस्तु। तो परिभाषा को याद रखिए, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। क्या कह रहा है कि जिसको किसी ने नहीं बनाया गाइस उसे कहते हैं प्राकृतिक वस्तु। यहां तक क्लियर रहा। उदाहरण में मैंने बहुत सारा लिख रखा है, हवा, मिट्टी, वन, पहाड़, नदी, समुद्र, झील, फूल, ये सभी के सभी क्या हैं? ये सब प्राकृतिक वस्तुएं ही हैं। ठीक है, इन सबको किसी ने नहीं बनाया है भाई, इसलिए हम इनको कह रहे हैं प्राकृतिक वस्तु। ठीक है, और आगे लिखा हुआ है ब्रह्मांड में उपस्थित सभी चीज़ें, ब्रह्मांड में जितने भी चीज़ें उपस्थित हैं वो सब के सब क्या हैं? वो प्राकृतिक वस्तुएं ही हैं। ठीक है, उसको किसी ने नहीं बनाया। जैसे मैंने कुछ लिख रखा है सूर्य, सूर्य हो गया, तारे, ग्रह, उपग्रह आदि चीज़ें, ये सभी के सभी चीज़ें जो हैं वो सब क्या हैं? ये सब चीज़ें जो आपको दिख रहे हैं, ये सभी के सभी चीज़ें हमारे प्राकृतिक वस्तु हैं। ये प्राकृतिक वस्तु इसलिए हैं, ये सबको किसी ने नहीं बनाया। तो यार समझ में आया कि नहीं आया? आई होप इस वीडियो से आप बहुत कुछ सीख चुके होंगे। अगर वीडियो पसंद आ गया हो तो यार सब्सक्राइब कर लेना, ऐसे ही मज़ेदार वीडियो लाता रहूँगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।